हुआ है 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 लो फ्रेंड्स वेल्कम टुमाय अट्यूब चैनल आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने इंस्टागाम अकाउंट को चीटर्स और हेकर्स से कैसे बजा सकते हैं या कैसे सिक्वेर कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपके इंस्टागाम अकाउंट की एप्लिकेशन मतलब इंस्टागाम एप्लिकेशन को ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद में जिसे तो यहां पर आपको क्या करना है कि आपको आपके अकाउंट पर जाना है जो आपका अकाउंट का उप्शन रहता है उस पर जाना है उस पर जाने के फिर बाद में यहां पर आपको सेटिंग का उप्शन मिल जाता है जिसे कि वहां इधर आपको 3.0 में मिल रहा है वैसे आप स पर आपको यहां पर एक option मिल रहा होगा तो आपको इसको ओपन करने के बाद में फिर आपको यहां पर एक option मिल रहा होगा यूस टेक्स्ट मेसेज मतलब की आप जब भी इस Instagram अकाउंट को लोगिन करेंगे तो आपको एक आपके नमबर पर text message आएगा वो जो नमबर रहेगा वो आपके Instagram अकाउंट से link रहेगा तो जब भी अगर आप उसको लोगिन करते हैं आपके Instagram अकाउंट को लोगिन करते हैं त तो अगर कोई भी चीटर या कोई भी हेकर आपके Instagram अपन मतलब Instagram account को open करना चाहता है और अगर उसके पास में password है तो password के अलावा भी उसको यहाँ पर OTP की जरुवत पड़ेगी जो कि आपके phone पर आएगा तो वो जब तक उसको access नहीं कर पाएगा जब तक आप उस OTP को उसको पता ना चल जाता है तो इस वज़े से आपका जो Instagram account है वो और भी ज़्यादा secure हो जाता है तो मैं यहाँ पर इसको click करूंगा click करने के बाद में यहाँ पर turn on का option आ रहा है तो मैं turn on करूंगा यहाँ पर अपना number जो है वो यहाँ पर डाल सकते हैं अगर आपको number change करना है त बाद में फिर आपको यहाँ पर एक backup code आ जाता है जिसे की कभी by chance आपका जो फोन number है वो घूम हो जाता है या फिर आपका जो फोन number हो किसी कारण्ट से बंद हो जाता है तो आपका जो OTP आता है वो उस number पर पार आना रहता है तो अगर आपका phone number यहा तो आप इस बेकप code क कर सकते हैं तो यहां से जिसे कि मैं इसको कोपी करूंगा कोपी करके आप एक कोई सी भी फाइल बना के और उसमें इसको सेव कर सकते हैं तो यह भी एक अच्छी बात है अच्छी फीचर है यह भी तो इसके बाद मैं फिर मैं आपको यहां पर बताता हूं जिसे कि मैं इसको ल लोग आउट कर दिया है लोग आउट करने के बाद में फिर में वापिस से इसको लोग इन करता हूं तो मेरे पास में टूस्टेप वेरिफिकेशन का एक मैसेज आ जाता है जिसमें मुझे सिक्यूरिटी कोड मांग रहा है वो जब तक मैं उसमें नहीं डालूंगा तब तक व जो है वो यहां पर ओपन नहीं होगा और साथ ही मैं आपको यहां पर दिख रहा होगा बेकप कोड का जो कि अभी मैं आपको बताया है कि अगर आपको बेकप कोड से अगर उसको उपन करना चाहते हैं तो उससे भी उपन कर सकते हैं तो मैं यहां पर अभी सिक्यूरिटी को फोलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी मेले लिंक दे दिया है, तो आप वहाँ पर जाकर भी मुझे इंस्टागाम पर फोलो कर सकते हैं, और इस तरह से आप अपने इंस्टागाम अकाउंट को भी और भी जादा सेक्योर कर सकते हैं, चीटर से और हेकर से, तो अगर आप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंड कीजिए, शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू सो मच